नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबको B N CLASS में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे Mendeleev Periodic Table के बारे में बात करेंगे। इससे पहले हमने बात किया डोबेराइनर ट्रायड के बारे में बात किया था, न्यूलैंड ऑक्टेव्स के बारे में बात किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके आप देख सकते हो उस वीडियो को भी। तो यहाँ पे हम बात करने वाले स्पेशली Mendeleev Periodic Table, उनका क्या क्या डिमेरिट था, क्या क्या मेरिट था और उनका पीरियोडिक टेबल का क्राइटेरिया क्या था, ये सारा चीज़ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये जो है ये Mendeleev Periodic Table है। Mendeleev Periodic Table में आ, आपको देखने को मिलेगा एट ग्रुप्स थे। ओके, Mendeleev Periodic Table में आपको एट ग्रुप्स मिलने को दिखेगा और सेवन पीरियड देखने को मिलेगा। तो उन्होंने ऑक्साइड और हाइड्राइड के साथ में भी कंबाइन करके देखने की कोशिश किया। तो ये सारा क्राइटेरिया है, आप यहाँ पे डिटेल्स में हम डिस्कस करेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहिए और चीज़ को समझने की कोशिश करिए। तो जैसे हम बात करेंगे Mendeleev Periodic Table, तो मेंडलीव ने क्या किया था उसके बारे में बात करेंगे। मेंडलीव में अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, the Mendeleev periodic table, periodic law state that the properties of elements are periodic function of their atomic masses. तो उनका क्या था, एटॉमिक मास के ऊपर में ही उनका पीरियोडिक टेबल था। That means he arrange the element in the increasing order of atomic masses. तो उसी को लॉ बना दिया, the property of elements are periodic function of their atomic masses. तो अगर पूछा जाएगा Mendeleev पीरियोडिक लॉ को स्टेट करने के लिए तो आपको ये स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा, ठीक है। The property of elements are periodic function of their atomic masses. So this is the periodic law of Mendeleev. उसके बाद सो उनका क्या क्या था, किस बेसिस पे उन्होंने एलिमेंट, एलिमेंट को सजाया था ग्रुप में या पीरियड में। तो Mendeleev classify elements in increasing order of their atomic masses and similarities in their property. तो क्या था, सिमिलरिटीज इन प्रॉपर्टी के साथ में उन्होंने increasing order of atomic masses में आ, सजाया हुआ था पीरियोडिक टेबल पे, ठीक है। And formulae of oxide and hydrides, तो क्या किया था उन्होंने, जो एलिमेंट का जो है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के साथ में जो फॉर्मूला फॉर्म करके देखने की कोशिश किया, that means oxide और हाइड्राइड का फॉर्मूला उन्होंने फॉर्म किया था, also basis for their classification. तो उसको भी उन्होंने बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन लिया। That means कोई एलिमेंट ऑक्सीजन के साथ में या हाइड्रोजन के साथ में फॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ऑक्साइड या हाइड्राइड या किस टाइप से फॉर्म कर रहा है, उसके बेसिस को भी, उसको भी उन्होंने एक बेसिस बना दिया था, ठीक है। तो third point, the Mendeleev periodic tables has six horizontal rows. उनका कितना था, सिक्स हॉरिजॉन्टल जो रो है उसको हम क्या बोलते हैं, पीरियड्स बोलते हैं। And the eight vertical columns called the group. Okay, eight groups and six period थे उनके पीरियोडिक टेबल में। Then the group, the group one to seven has two subshell called. देखिए अगर हम उस उनके पीरियोडिक टेबल में देखेंगे तो एक ग्रुप में दो सबसेल है। ओके, दो subshell, A subshell and B subshell. अच्छे से आप पीरियोडिक टेबल को देखेंगे तो आपको दो वहां पे सबसेल मिलेंगे, एक ए एंड बी।
ठीक है। And the group 8 has 3 columns. Group 8 में कितना है, 3 कॉलम्स है, 3 कॉलम्स का बनाया गया है। ग्रुप 8 में आप देखेंगे 3 कॉलम्स है, दैट मींस 3 एलिमेंट का कॉलम है। तो इस टाइप से उन्होंने किया था। The elements having similar properties were place in same group. जो जो एलिमेंट का सिमिलर प्रॉपर्टी था उनको सेम ग्रुप में प्लेस किया गया। Then there are some space left vacant in the table to accommodate the elements to be discover in future. So कुछ कुछ वैकेंट प्लेस को उन्होंने लेफ्ट किया, पीरियोडिक टेबल के अंदर में कुछ वैकेंट प्लेस था उसको लेफ्ट किया। क्यों लेफ्ट किया? उन्होंने ये प्रेडिक्ट किया कि आने वाला फ्यूचर में जो होगा, आने वाला समय में होगा, नया एलिमेंट डिस्कवर करेगा बोल के उन्होंने कुछ प्लेस को क्या किया था, लेफ्ट किया था, ठीक है। और बाद में एलिमेंट डिस्कवर भी हुआ, ठीक है, उसको हम मेरिट में डिस्कस करेंगे। तो ये था उन्होंने कैसे कैसे एलिमेंट को डिजाइन किया था। तो फिर मैं समरी कर देता हूँ एलिमेंट को क्या था। उन्होंने increasing order of atomic masses में एलिमेंट को सजाया था और उनके पीरियोडिक टेबल में 8 ग्रुप्स थे और 6 पीरियड थे और, अ, 1 से लेके 7 जो ग्रुप्स थे उसमें दो दो सब ग्रुप भी थे, ठीक है, और 8 वाला जो ग्रुप है उसमें 3 कॉलम्स था। तो इस टाइप से उन्होंने, अ, एलिमेंट को सजाया था। उसके बाद हम बात करेंगे इनके मेरिट क्या था, इनका मेरिट के बारे में बात करेंगे। Mendeleev merit of Mendeleev periodic table. So बहुत ज्यादा मेरिट था इनका। तो देखते हैं पहले elements were classify on the on more fundamental basis of their atomic masses and property. तो ये तो था पहला। दूसरा क्या था, स्पेसेस वेर लेफ्ट वैकेंट। तो ये सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट था उनका। उन्होंने क्या किया था, कुछ स्पेस को लेफ्ट किया था, है ना, कुछ स्पेस को लेफ्ट किया था और उन्होंने एकोमोडेट करने के लिए बोला था कि आने वाला जो फ्यूचर में जो है एलिमेंट डिस्कवर हुआ उसको वहां पे उस प्लेस में दे सकते हैं। तो ऐसा ही हुआ, ओके, बहुत सारा एलिमेंट डिस्कवर हुआ जिसको, आ, जिनको जो वैकेंट प्लेस था उनको उन्होंने लिखा था, ओके, एक का बोल के वर्ड दिया था, ए के के ई, आ, ए, सॉरी, ई के के ए बोल के इस टाइप से उन्होंने वर्ड को स्पेस रखा था एक का। सो उन्होंने एक का एल्यूमिनियम, एक का बोरोन एंड एक का सिलिकॉन, ये तीन जगह को लेफ्ट किया था जो कि आपके बुक में दिया गया है, एक का एल्यूमिनियम, एक का बोरोन एंड एक का सिलिकॉन। तो उसमें क्या हुआ, बाद में, अ, डिस्कवर हुआ एलिमेंट, एक का एल्यूमिनियम एक का बोरोन के प्लेस में डिस्कवर हुआ। उसको भी आपको पूछा था, पूछा जाता है कि कौन कौन सा एलिमेंट डिस्कवर हुआ, ठीक है। तो उसको आपको याद रखना है, एक का एल्यूमिनियम की जगह में कौन सा है, एक का बोरोन के जगह में, एक का सिलिकॉन के जगह में कौन कौन सा एलिमेंट डिस्कवर हुआ। दैट मीन्स उसको सपोज जो एलिमेंट है वहां पे एक, अ, एल्यूमिनियम के नीचे में उन्होंने एक वैकेंट स्पेस छोड़ा था और उसने लिखा था उन्होंने एक का एल्यूमिनियम। दैट मीन्स उन्होंने ये प्रेडिक्ट करने की कोशिश किया कि फ्यूचर में जो होगा, आने वाला समय पे जो होगा, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का जैसे ही एक एलिमेंट डिस्कवर हुआ होगा तो फ्यूचर में डिस्कवर हुआ और उनका ये चीज जो था वैकेंट प्लेस जो था काम आ गया। दूसरा, it could predict the properties of the elements which help in the discovery of new element. So उन्होंने क्या किया, कुछ, अ, प्रेडिक्ट किया, जो अभी मैंने बताया, कुछ प्रेडिक्ट किया और ये क्या किया उन्होंने बोला आने वाला समय में जो एलिमेंट डिस्कवर होगा उसके साथ में एक कैरेक्टर सिमिलर होगा। The inert gas elements discovered later could be placed in separate group without disturbing the table. So बाद में जो इनर्ट गैस, गैस जो है डिस्कवर हुआ, इनर्ट गैस मतलब ग्रुप 18 वाला एलिमेंट जो है, उसको डिस्कवर हुआ। और डिस्कवर होने के बाद क्या हुआ, उसको सेपरेट प्लेस मिल गया without disturbing the other elements. So that uh, noble gas, that means today we call that noble gas और inert gas got the separate place in their periodic table. Okay, तो ये चीज था उनका मेरिट के बाद में। अब हम बात करेंगे डिमेरिट क्या क्या था, कौन कौन सा डिमेरिट था उनका। डिमेरिट में अगर हम बात करेंगे so defect of Mendeleev periodic table. So जब भी आपको एग्जाम में आएगा ये पॉइंट को आपको दिमाग में रखना है कि Mendeleev Periodic Table क्या था, उसका मेरिट क्या था, उसका डिमेरिट क्या था। These are very very important, वो चीज याद रखना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। तो some elements are not arrange in increasing order of their atomic masses. Cobalt is placed before nickel, Te is placed before iodine, tellurium is placed before iodine, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, कोबाल्ट जो था, कोबाल्ट को निकल के पहले प्लेस किया गया, बिफोर निकल। लेकिन क्यों, कोबाल्ट जो है निकल से ज्यादा उसका एटॉमिक मास है, लेकिन उसको पहले प्लेस किया गया। ये कुछ डिमेरिट है, क्यों, उनका एटॉमिक जो पीरियोडिक टेबल था increasing order of atomic masses था, लेकिन इन्होंने क्या किया, कोबाल्ट को निकल से पहले प्लेस कर दिया उनके पीरियोडिक टेबल में। तो इस टाइप का कुछ था कि कोई पहले कर दिया, मतलब कम एटॉमिक मासेस होते हुए भी उसको पहले प्लेस कर दिया और किसी किसी को बाद में प्लेस कर दिया, इस टाइप का उनका प्रॉब्लम हुआ। तो position of hydrogen is not clear, okay. तो उनके पीरियोडिक टेबल में जो हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन का प्लेस नहीं था, मतलब क्लियर नहीं था कि हाइड्रोजन को आखिरकार हम रखें किधर, किस साइड में। तो ये प्रॉपर्टी था, है ना, ये प्रॉब्लम था कि position of hydrogen is not clear because it shows the property similar to the metals as well as non metals. तो हाइड्रोजन एक ऐसा चीज है जो मेटल के साथ में प्रॉपर्टी शो करता है और नॉन मेटल का भी प्रॉपर्टीज थोड़ा बहुत शो करता है। That means hydrogen तो नॉन मेटल है, so it show the properties similar to the metal and non metal also. The position of isotopes, next क्या था, the position of isotopes of elements is not clear, okay. जो आइसोटॉप्स थे उसका पोजीशन भी क्लियर नहीं हुआ, that means isotopes को कहाँ रखे जाएगा फ्यूचर में, जब हम आइसोटॉप्स और आइसोटॉप्स आएँगे तो उसका प्लेस क्या होगा, ये सारा चीज उनके पास में नहीं था। Where it should place, there was no clarification, उनका टेबल में कोई भी क्लेरिफिकेशन नहीं था, उन्होंने कुछ भी नहीं बताया कि हमको फ्यूचर में हम उस एलिमेंट को कहाँ पे रखेंगे। So all these are the demerits, that means defect of Mendeleev periodic table. So पहले वीडियो में हमने बात किया था डोबेराइनर्स के बाद में, फिर हमने न्यूलैंड के बाद में बात किया, अब हमने Mendeleev Periodic Table के बाद में किया। अब नेक्स्ट में हम बात करेंगे मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के बारे में बात करेंगे। और अभी तक आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले आने वाला वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। आज के लिए इतना ही, thank you for watching, God bless you. ल अब जति कराउनु लगा करा, कति पनि टाइम लाग्दैन नि त रेकर्डिङले त।